बताएंगे, डंके की चोट पे खड़े होकर बताएंगे, मस्जिद के स्पीकर में खड़े होकर बताएंगे कि तुम।
इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इस काम को आगे बढ़ाने और अवेयरनेस फैलाने के लिए मुझे आप लोगों की सपोर्ट की ज़रूरत है। आप पेट्रियन, ONLYFANS या सिंपली Paypal के थ्रू सपोर्ट कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। आपकी सपोर्ट मेरे लिए बहुत मायने रखती है।
हेलो एवरीवन, सलाम, नमस्ते, सत श्री अकाल। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। मेरा नाम है महलीज और आप मुझे देख रहे हैं मेरे यूट्यूब के चैनल पे। जैसा कि आप लोग सब जानते हैं कि जी ट्वेंटी जो है वो चल रहा है और वो कश्मीर में चल रहा है, तो Major Gaurav Arya ने ये वीडियो बनाया है। चलें इस वीडियो को देखते हैं और सुनते हैं कि Major Gaurav Arya इसके बारे में क्या कहते हैं। मगर वीडियो पे जाने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब, इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। आप लोग देखते हो, देखते हो और 65% वाले आप लोग देखते हो, आपने सब्सक्राइब नहीं किया है आज तक। सब्सक्राइब करो यार, सब्सक्राइब करो। चलें इस वीडियो को देखते हैं।
Thank you. तो दोस्तों हम अपनी खबरें शुरू करते हैं।
सब्सक्राइब कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए गाइस।
जी ट्वेंटी कश्मीर, वाह वाह वाह, वल्लाह हबीबी मजा आ गया, मजा आ गया। और जो पाकिस्तानी जले हैं भाई साहब, जो पाकिस्तानी भुने हैं, जो पाकिस्तानी कुड़े हैं, जो पाकिस्तानी परेशान हुए हैं, मैं कह रहा हूं असली गेम श्रीनगर में तो हो ही नहीं रहा है, असली गेम हो रहा है पाकिस्तान में।
<laughs> पाकिस्तान में लोग एड़ियां रगड़ रहे थे कि ये चीज इंडिया में ना हो, एड़ियां रगड़ी, खूब शोर मचाया, खूब रोए धोए, नहीं होना चाहिए, नो नो नो। सीरियसली ऐसे ही रो रहे थे, छोटा बच्चा नहीं होता है रोता है, बिल्कुल वैसे ही रो रहे थे। सही कह रही हूँ ना गौरव जी कि नहीं? बताइए बताइए।
इन्होंने जब से ये श्रीनगर में डेलीगेट्स आए हैं तब से पाकिस्तान के मीडिया ने अपने सर पे पेट्रोल डाल के तीली लगा ली अपने बालों में। मैं आपको बता रहा हूं ये इतने परेशान हो गए हैं। और झूठ अपनी, देखो एक चीज होती है इंफॉर्मेशन वॉरफेयर दोस्तों, इंफॉर्मेशन वॉरफेयर यानी कि जिसको हम हिंदी में कह सकते हैं सूचना युद्ध।
हम्म।
किस तरीके से जो सूचना के तंत्र होते हैं या फिर सोशल मीडिया या फिर मेन स्ट्रीम मीडिया कम्युनिकेशन के जो वो होते हैं, उनको किस तरीके से वेपनाइज करा जाता है, उनको किस तरीके से हथियार के तौर पे इस्तेमाल करा जाता है, उसको कहते हैं information warfare, right?
हम्म।
Information warfare.
और ये इंफॉर्मेशन वॉरफेयर आजकल की, आज की चीज नहीं है। पहले जमाने में तो सोशल मीडिया होता ही नहीं था, सिर्फ ये जो मेजर, अ, न्यूज ऑर्गेनाइजेशंस थी या न्यूज चैनल्स होते थे यही कंट्रोल करते थे। और इन्होंने अपना नैरेटिव इतने सालों तक जो है लोगों के सर पे डाला है। जैसे कि हम लोग सीएनएन को, मैं बड़ा समझती हूँ, भाई सीएनएन, सीएनएन पाकिस्तान, सीएनएन बड़ी क्रेडिबल न्यूज है। अब जाके पता चल रहा है कि सॉरी आधे से ज्यादा न्यूज इनकी फैब्रिकेटेड होती है। बीबीसी की कितनी फेक न्यूज निकल के आई है। So that is exactly what it is. और पाकिस्तान में किसने पूछ लेना है कि किसी ने पूछना है कि ये सही है कि नहीं है। रात गई बात गई, <laughs> जिसके बारे में जो कर लो, जो कह दो बना लो।
मेरा भी तो मुशर्रफ के साथ अफेयर था ना, किसने कुछ पूछ लिया, है ना? वो फेक न्यूज़, फेक न्यूज़ बस फेंकते रहो, फेंकते रहो।
हर समय दुश्मन के खिलाफ किया जाता है। पाकिस्तान अकेला मुल्क है जो इंफॉर्मेशन वॉरफेयर खुद के लोगों के खिलाफ इस्तेमाल कर रहा है, ठीक है। और ये मुल्क शुरू से झूठ बोलता आ रहा है। अब मैं आपको छोटी सी बात बताता हूं।
हम्म।
चाइना ने मना कर दिया, तुर्की ने मना कर दिया, सऊदी ने
सॉरी, झूठ बोलते, जो, जो मुल्क बना ही झूठ पे है। जिस मुल्क को यही नहीं पता कि वो इस्लाम के नाम पे बना था, सेक्युलरिज्म के नाम पे बना था, क्या बना था, उनको खुद ही नहीं पता। वो तो झूठे ही होंगे ना, फिर उसका आप क्या कर सकते हैं? झूठा मुल्क, झूठे लोग, एवरीथिंग is मुनाफिकत, एवरीथिंग is hypocrisy.
मना कर दिया कि भाई साहब हम तो कश्मीर नहीं आएंगे। वो जी ट्वेंटी में आ रहे हैं, वो कश्मीर में जो टूरिज्म के ऊपर जो मीटिंग है उसमें नहीं जा रहे बस, बाकी तो और भी जगह सब जगह आ रहे हैं। अच्छा, पाकिस्तान ने बोला भारत की हार हो गई। पाकिस्तान के अखबार, मुझे, मैं आपको क्या बताऊं, कौन जंगली जानवर चलाता है पाकिस्तान के अखबार, I have never been able to figure out. Standard of education इतना लो है। अरे भाई सुनो, Kashmir में आज तक ऐसा कुछ हुआ नहीं था।
Hey.
कश्मीर में सत्रह देशों के नुमाइंदे आ गए, सत्रह देशों के नुमाइंदे।
Hmm.
कोई ललित होटल में रह रहा है, कोई ताज होटल में रह रहा है, ठीक है। और पूरा जिसको कहते हैं कि वातावरण ऐसा हो गया कश्मीर में। अब इससे होगा क्या मैं आपको बताता हूं। ये मैंने पाकिस्तानियों को ना समझाने की कोशिश करी, लेकिन क्या बुद्धिहीन लोग हैं, फिर
Okay. Because this is getting really bad.
उनको इससे होगा क्या मैं आपको बताता हूं। ये पूरा जिसको कहते हैं कि वातावरण ऐसा हो गया कश्मीर में। अब इससे होगा क्या मैं आपको बताता हूं। ये मैंने पाकिस्तानियों को ना समझाने की कोशिश करी, लेकिन क्या बुद्धिहीन लोग हैं, फिर उनको समझने में दिक्कत होती है, ये समझ ही नहीं पाते मेरी बात। देखिए,
What the hell is going on?
ठीक है, और पूरा जिसको कहते हैं कि वातावरण ऐसा हो गया कश्मीर में। अब इससे होगा क्या मैं आपको बताता हूं। ये मैंने पाकिस्तानियों को ना समझाने की कोशिश करी, लेकिन क्या बुद्धिहीन लोग हैं, फिर उनको समझने में दिक्कत होती है, ये समझ ही नहीं पाते मेरी बात। देखिए,
ये आप लोगों ने लास्ट टाइम ये बुद्धि का वर्ड पकड़ लिया था यार, मैंने तो अटेंशन नहीं पे की थी ऐसी कोई, मुझे भी समझ में आ गया कि बुद्धि है। आप लोग भी बस मेरे मुंह में चीजें डाल देते हो, मेरे दिमाग में चीजें डाल देते हो, ऐसी बात नहीं थी, मेरे सब समझ में आ रहा था, मेरे पास है बुद्धि। <laughs> ज्यादातर कमेंट्स, वीडियो किसी ने नहीं देखा, कमेंट्स इस पे डाले हुए थे कि वो बुद्धि का बात कर रहे थे, बुद्धि की बात कर रहे थे, तो मैं किस चीज की बात कर रही थी?
इससे होगा क्या? चीन अगर नहीं आया कोई बात नहीं, सऊदी नहीं आया कोई बात नहीं, एक दो और देश आए कोई बात नहीं। अस्सी पिचासी फीसद देशों को जिनको बुलाया था सबके सब आए हैं, पहली चीज।
हम्म।
दूसरी चीज, सबसे बड़ी बात, इससे फायदे क्या होंगे? सबसे बड़ा फायदा इससे यह है कि भारत ने दुनिया को यह बता दिया कि वेलकम टू कश्मीर। जैसे पाकिस्तानी एनालिस्ट कहते हैं ना, नॉर्मलाइज कर दिया, नॉर्मलाइज कर दिया, नॉर्मलाइज कर दिया, वो उनका बड़ा, उनको लगता है कि कश्मीर एक बड़ी अबनॉर्मल सी जगह है तो उसको नॉर्मलाइज कर दिया भारत ने। ना ना, इट्स नॉट अबाउट नॉर्मलाइजिंग। पिछले साल, पिछले फाइनेंशियल ईयर आई थिंक एक करोड़ साठ लाख से ज्यादा, एक करोड़ साठ लाख से ज्यादा टूरिस्ट सिर्फ कश्मीर घाटी में आए थे।
वाओ।
नॉर्मलाइज तो बहुत पहले हो चुका है, क्या बच्चों वाली बातें कर रहे हैं, नॉर्मलाइज हो गया, नॉर्मलाइज हो गया। ये पाकिस्तान खुद एक अबनॉर्मल मुल्क है तो उसको लगता है कि बाकी जगह भी अबनॉर्मल है, क्योंकि हर एक चोर है दूसरे को भी चोर समझता है वो, जबकि दूसरा बिल्कुल संत महात्मा हो, वो तो
किसी भी मुल्क को देखा जाए तो टूरिज्म एक बहुत बड़ा बिजनेस है। किसी भी मुल्क को आप उठा लो, उससे बहुत पैसा आता है आपके मुल्क के अंदर। आ, इंडिया पाकिस्तान एक ऐसी जगहें हैं जहाँ पर एक तो हिस्ट्री बहुत है, राइट, ऐसे same thing in Europe, Europe में भी हिस्ट्री बहुत है और खूबसूरत जगहें इतनी हैं। अब मैं खुद पाकिस्तान के नॉर्थ की तरफ जा चुकी हूँ, इस्लामाबाद से ऊपर आप मरी जाते हैं, मरी से ऊपर आप नथिया गली जाते हैं, फिर कागान है, फिर आगे आपकी स्वात लेक है, पता नहीं क्या क्या इतनी खूबसूरत खूबसूरत जगहें हैं, मगर वहां जाएगा कौन? आधे से ज्यादा तो वहां पर ये तालिबान और ऐसे लोग बैठे हुए हैं, वहां कौन जाएगा? कोई गोरा कोशिश भी करेगा वहां जाने के लिए? हुंजा वैली है, थोड़ी बहुत टूरिज्म इन लोगों ने की, वो भी लोकल लोगों के लिए। ऐसे कोई आपको टूरिस्ट वहां जाते हुए नहीं दिख रहे, इक्का दुक्का कभी कोई ब्लॉगर वहां पहुंच जाता है तो वो भी जान बचा के भागता है। आपने खुद ही देखा है, न्यूज सुनी होगी। मगर आप खुद सोचो कि पाकिस्तान कितना कमा सकता था। आपका जो नॉर्थ है, आपका बलोचिस्तान है, वहां पर बलोचिस्तान में क्या क्या चीजें नहीं यार, सिंध में आपके पास क्या क्या चीजें नहीं है, मोहनजोदाड़ो है आपके पास, कितना पैसा कमा सकते हैं ये जाहिल लोग। मेरा खून उबलता है, मेरा खून बॉयल होता है ये देख देख के। यानी मेरा, मेरी खुद की विश है कि मैं पाकिस्तान की अप नॉर्थ कश्मीर साइड वो सारी जगहें जाके देखूं, क्योंकि it is so beautiful, so beautiful. आप स्विट्जरलैंड भूल जाएंगे, आप स्विट्जरलैंड को देखो, हर कोई हनीमून के लिए स्विट्जरलैंड जाता है। आप वही प्राइसेस पाकिस्तान चार्ज कर रहा होता तो इतना आपकी इकोनॉमी का ना सत्यानाश नहीं हुआ होता। चाहे वो इंफ्रास्ट्रक्चर हो आपकी आ, समुंदर का जो कराची में, कोई इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं, आप उसको बीच फ्रंट को बड़ा अच्छी तरीके से बना सकते थे, मगर लाना था आप लोगों की जिंदगी पे, इस्लाम अपने सर पे सहा हावी करके ना बैठे हुए हो। तो दिस इज जो वही जो इन्होंने बात की है, खुद अपने आप को तेल डालकर खुद ही आग लगा लेते हैं।
चोर समझेगा क्योंकि उसकी फितरत चोर वाली है। Anyway, coming back to the point, तो सबसे पहली बात भारत ने दुनिया को बता दिया कि वेलकम टू कश्मीर। दूसरी चीज, अब जो बायलैटरल्स हैं, अगर भारत में हम किसी को इनवाइट करते हैं, फॉर एग्जाम्पल अगर सिंगापुर के प्राइम मिनिस्टर आते हैं, अगर जापान के प्राइम मिनिस्टर आते हैं, अगर ऑस्ट्रेलिया के प्राइम मिनिस्टर आते हैं, अगर अमेरिका के प्रेसिडेंट आते हैं, अगर यूके के प्राइम मिनिस्टर आते हैं, ये जितनी भी बड़ी बड़ी Germany, France, you know there are so many countries, इंडोनेशिया, ये जो बड़े बड़े देश हैं, ब्राजील वगैरह, South Africa, I mean there are so many, there are so many, ये जब आते हैं तो भारत उनसे बोलेगा कि हम आपके लिए जो बायलैटरल समिट करवा रहे हैं, आपके लिए, आपके लिए अरेंजमेंट्स करवाई हमने कश्मीर,
हम्म।
आपके लिए। President Joe Biden aircraft Air Force One landing at Srinagar airport, Srinagar airport पे लैंड करेगा प्रेसिडेंट जो बाइडेन, उनकी कॉन्वॉय जाएगी बढ़िया फर्स्ट क्लास टनाटन करके, he will check into the Lalit, और वहां पे उनके बायलैटरल्स होंगे।
वाह!
ललित के सामने जो लॉन है ना, जहां पे मुझे बड़ा अच्छा लगता है बैठ के कॉफी पीना, and it is so beautiful यार, it is so beautiful, this hotel is, मतलब I am, मैं ये नहीं बोल रहा बट इट्स मैजिकल।
Oh I bet.
वो महाराजाओं का महल था यार, तो मैजिकल तो होगा ही वो, महाराजा कश्मीर का महल था वो। तो, एनीवे, uh, तो वहां पे ये सब होंगे। ऋषि सुनक आएगा, ठीक है, आप और बता दीजिए canada का, you know Justin Trudeau, if he comes to India will welcome him to Kashmir.
आय हाय! ओहो!
तो ये भारत ने सिलसिला शुरू कर दिया।
ओहो!
पाकिस्तानियों को क्या लगता है
भैया गंद मत लाओ, मत लाओ गंद, मत लाओ गंद। ये ट्रूडो को क्या बुलाया है तुमने? गंद करवाने आए लाए हो, उसको पूछता वैसे ही कोई नहीं है। इसको मत बुलाओ भैया, ना ना। वो वैसे ही यहाँ पे फंसा हुआ है इस वक्त, यहाँ पे अपने काले कारनामे छुपाने में फंसा हुआ है, वो उसने आना भी नहीं है।
यार, पाकिस्तान की छोटी सोच, घटिया सोच। और जैसे उमर शरीफ कहते थे, वो पाकिस्तान के कॉमेडियन थे जो चले गए, वो कहते थे यार सी कैटेगरी के बी ग्रेड लोग, दिमाग ही इतना है, बुद्धि इतनी है। अरे भाई आपने डिप्लोमेटिकली एक्सेप्टेबल कर दिया कश्मीर को, अब नेक्स्ट स्टेप क्या होगा?
हम्म।
हॉलीवुड मूवीज यहां पे शूट होंगी, बॉलीवुड की तो हो ही रही मूवी शूट यहां पे, राइट।
हम्म।
अब बड़ा यार मजा आता है इनको देख के। कल मैं डिबेट पे बैठा था, वो अर्नब की होती है ना जो डिबेट, तो उसमें तो पूरा फुल एग्रेशन होता है। वहां पे देखने वाली चीज थी भाई साहब, देखने वाली। अगर आप होते तो आप हंस हंस के आपके पेट में दर्द हो जाता। पाकिस्तानी ऐसे जल भुन रहे थे जैसे बैगन का भरता बनता है ना, अरे परेशान हो गए वो लोग, कह रहे इमेजेस झूठी हैं, ये है ही नहीं।
हाँ।
एक ने तो बोल दिया कि ये खाली खाली सीटें हैं यहाँ पे। तो जो रिपब्लिक की जो वहां पे ब्यूरो चीफ थी श्रीनगर की, उसने बोला खाली इसलिए क्योंकि साढ़े दस बज रहे हैं रात के, लोग खाना खा के सोने चले गए, खाली तो होंगे ही। और पाकिस्तानी कह रहे हैं क्यों नहीं खा, हमारी डिबेट के लिए भरना चाहिए था कि पाकिस्तानी देख पाए कि सब ठीक है। और पागल लोग हैं यार, इनको क्या। तो ऐसा बड़ा पर बड़ा मजा आता है इनसे बात करने में ना, and some of them are good. मतलब ठीक है, वो भारत के खिलाफ बोलेंगे, दैट्स ऑल राइट, हम भी पाकिस्तान के खिलाफ बोलते हैं, दैट्स ओके, वो ठीक है, उसमें कोई दिक्कत नहीं मुझे। तो यार देखो, मैं दो चीज, अब पाकिस्तान क्या कह रहा है, पाकिस्तान का इसमें, आ, इसमें थ्योरी क्या है पाकिस्तान की?
लड़े रहो, लड़ते रहो।
पाकिस्तान की थ्योरी सिंपल सी है।
थ्योरी भी है इनके पास।
सर्वप्रथम ये एक डिस्प्यूटेड इलाका है, ये पाकिस्तान कहता है डिस्प्यूटेड इलाका है, राइट, और यूनाइटेड नेशन के रेजोल्यूशन पेंडिंग
गौरव जी इनके पास इतना दिमाग कहाँ है कि ये थ्योरी बना के लेकर आएंगे। पहले तो इनके पास दिमाग आएगा फिर थ्योरी बनाएंगे ना। इसे कहते हैं खिचड़ी। ये खिचड़ी बनाते हैं, थ्योरी नहीं बनाते। ये अपने खुद की खिचड़ी बनाई हुई है इन्होंने, जो आप अब सुनाने जा रहे हैं।
है।
भारत को यहां पे कोई ऐसा कदम नहीं उठाना चाहिए क्योंकि ये एरिया कोट अनकोट डिस्प्यूटेड है, ये पाकिस्तान का कहना है, राइट? यूनाइटेड नेशन रेजोल्यूशन कहीं ये नहीं कहता कि वहां पे आप जी ट्वेंटी नहीं कर सकते, वो कहीं नहीं कहता, ऐसा कहीं नहीं लिखा है यूनाइटेड नेशंस का रेजोल्यूशन कि यहां पे आप नहीं कर सकते,
हम्म। पाकिस्तानियों के दिमाग में लिख दिया है ना इस वजह से।
राइट? आपको जो करना करिए, दैट्स ओके। वो ये बात कहता ही नहीं इसके बारे में, जी ट्वेंटी जी सेवन ये तो बात ही नहीं करता वो, it does not talk about such things. But Pakistani बड़े अपसेट हो गए। पाकिस्तानियों, देखिए हम तो एक अच्छा ही कर रहे हैं ना कश्मीर का, कश्मीर को ग्लोबल एक्सपोजर मिल रहा है, दुनिया के लोग आएंगे, कश्मीर के बारे में बात करेंगे, टूरिज्म होगा आम कश्मीरियों को।
हुँ, हुँ।
मैं पाकिस्तानियों से पूछना चाहता हूं यार, तुमने तो अपना कश्मीर बेच दिया चीनियों को, चाइना
हुँ। अच्छा, इस बात पे मुझे एक बड़ी अच्छी बात याद आई कि मैंने जब मिस पाकिस्तान किया था 2008 में, उसी साल मैं गई थी अ, मिस टूरिज़्म क्वीन इंटरनेशनल एक पेजेंट नाम के नाम से होता है। अ, वो होता है चाइना में। तो मैं बीजिंग गई थी और फिर वहाँ पर वो पूरे पेजेंट का मकसद ये मकसद ये होता है कि आप लड़कियों को 120 लड़कियाँ थी, 120 डिफरेंट कंट्रीज़ की मुल्क से लड़कियाँ आई हुई थी। तो हमको वो बसों में लोड करके लेके जाते थे और टूर करवाते थे। डिफरेंट डिफरेंट टूरिस्ट एरियाज़ में घुमाते थे। 3 हफ्ते तो घुमा-घुमा के दिमाग खराब कर दिया था उन्होंने। मगर किस लिए? इसलिए हम लोगों को लेकर आए थे ताकि हम वहाँ जाएँ, देखें और फिर अपने मुल्कों में जाकर बताएँ कि भई ये कितना खूबसूरत है, ताकि उनके मुल्क की क्या ट्रैवलिंग टूरिज़्म में जो है इज़ाफ़ा हो। ये लोग करते हैं इस तरीके से, अपने मुल्कों में बुलाते हैं ताकि आप देखें, ताकि उनके मुल्कों के लोग जाके फिर you know दूसरे मुल्कों में बातें करें। उनकी फिर वही इकोनॉमी बढ़े, ट्रैवल से पैसा आता है, टूरिज़्म से पैसा आता है। सो ये चीज़ तो कभी सोचनी ही नहीं है ना। बस एक ही चीज़ से पैसा ले रहे हैं, हम टेररिज़्म के नाम पे पैसा ले लें, हम आर्मी के नाम पे पैसा ले लें और वो पैसा कहाँ जाएगा? अपनी पॉकेट्स में बाहर जाएगा ताकि जहाँ पर ये बिज़नेसेस और फिर अपनी प्रॉपर्टीज़ खरीदते हैं। Bottom line.
पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर कहां से आती है? गिलगिट से आती है ना, ऊपर से गिलगिट से आती है, ठीक है। सो कॉल्ड आजाद कश्मीर, आजाद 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 आजाद, अच्छा लग रहा है सुन के आजाद कश्मीर पीओके से जाती है, राइट? तुमने तो पूरी जमीन बेच दी यार,
क्या करते?
तुम तो चाइनीज को वहां पे बैठा दिया तुमने कश्मीर में, जो तुमने हथियाया था इलीगली गुंडागर्दी से कश्मीर में, क्योंकि उस समय इंडियन आर्मी थी नहीं वहां पे,
और क्या करेंगे? हुँ।
वरना वहीं पे जूते मारती तुम्हें बॉर्डर पे। लेकिन क्या हुआ कि तुमने इलीगल तौर पे हथिया लिया उसको और वहां पे तुमने चीनियों को बेच दिया, क्योंकि रोड भी चीनी बनाएंगे, तुम्हारी तो इतनी औकात नहीं रोड बना लो, वो भी तुम्हारे लिए चीनी बनाएंगे। तो भाई साहब एक बात बताओ, तुमने तो सीपैक जैसा मंसूबा वहां से ले आए तुम, यहां पे कुछ भला हो रहा है तुम्हें खुजली हो रही है। और मैं बता रहा हूं दोस्तों, पाकिस्तानियों इनको उल्टियां आना शुरू हो गई, ये पागल हो गए कश्मीर को देख के, क्योंकि बचपन से यही सिखाया गया ना स्कूल में, घर में, जब छोटा बच्चा होता है ना, हम लोग कहते हैं लल्ला लल्ला लोरी दूध की कटोरी, इनको कहते हैं कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, कश्मीरियों से नाता क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, बच्चों बचपन में।
दूध में बताशा।
तो फिर बड़ा होकर हाफिज सईद बनता है वो। वो क्या वो करना है उसने, वही है।
ओह!
साइंटिस्ट थोड़ा ना बनाते हैं पाकिस्तानी, दे मेक हाफिज सईद, मसूद अजहर, यही लोग निकलते हैं पाकिस्तान में, यही इनके नेशनल हीरोज हैं दोस्तों।
हुँ।
तो ये हो गया वहां पे। और भाई साहब बड़ा
गौरव जी मेरे जैसी भी निकलती हैं ना, आप हमेशा मत बोला करें ना पाकिस्तान में तो खैर मैं क्या करूं, मैं क्या करूं, मुझे बताओ मैं कहाँ जाकर ये पाकिस्तान का ठप्पा अपने सर से या अपने पासपोर्ट से हटाऊं। मुझे बड़ा फील होता है जब पाकिस्तानी पाकिस्तानी बोलते हैं गौरव जी, मेरे दिल पे लगती है कि मैं भी नहीं हूँ, मगर मैं इन लोगों में से पागल नहीं हूँ। हम हमारे जैसे भी लोग हैं गौरव जी जो ऐसे पागल नहीं और हम आपके साथ खड़े हैं ऐसे पागलों को पागल बोलने में, हम खुद खड़े हैं आपके साथ, मगर प्लीज हमारे पे भी थोड़ी दया कर लिया करें प्लीज।
मजा आया पाकिस्तान को। और बिलावल ने ब्लास्ट करा है वर्ल्ड पावर्स को।
बेचारी की तस्वीर।
बिलावल ने बोला कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई जो तुम कश्मीर चले गए, तुम में क्या थोड़ी सी भी गैरत नहीं है? इंडिया एक बहुत बड़ा मार्केट है, मार्केट की स्पेलिंग में पंद्रह ही आने चाहिए, मार्केट है इंडिया बहुत बड़ा, इसलिए तुम लोगों ने अपनी गैरत बेच दी, तुम लोगों ने अपनी अपनी इज्जत बेच दी, तुम लोग इंडिया चले गए, इंडिया चले गए तुम लोग हैं।
ओहो! बिल्लो रानी।
बिलावल ने सारे डायलॉग मार दिया।
ओफ़ो! इतना बड़ा डायलॉग दिया उसे।
बिलावल के लिए मैं एक गिफ्ट लेकर आया हूं दोस्तों। बिलावल जी, ये आपके लिए छोटा सा गिफ्ट है, पता नहीं पाकिस्तान में मिलता है कि नहीं मिलता, लेकिन बहुत ही कारगर चीज है बिलावल जी।
<laughs>
जब आपको, आप जहां पे जले हैं, मुझे पता है आप कहां पे जले हैं, कहां पे बिल्कुल ब्लैक हो गया है, I am aware of that, पर ये फैमिली
Um, I don't know कि बिलावल जी को वहाँ नी- आग लगती है या वहाँ जलन होती है, क्योंकि बिल्लो रानी तो यूज्ड टू ही हैं। I think not that I जज और एनीथिंग रॉन्ग विद इट, हम मैं कोई जज नहीं करती भाई, आपको जो पसंद है वो पसंद है, मगर इससे बेहतर लूब ले आते तो ज्यादा बेहतर होता। आप गौरव जी लूब उनके ज्यादा फायदे में रहेगा। <laughs> मुझे लगता है ऐसा लग रहा है बगैर लूब के किसी ने ठोक दिया है। <laughs> तो उनको लूब ला के थे, बरनौल से काम नहीं चलना बिल्लो का। भाई इतना बड़ा स्टेटमेंट वैसे बिल्लो रानी ने दे कैसे दिया, किसने लिखा है इनके लिए बताइएगा, क्योंकि इनके अंदर तो इतनी हिम्मत नहीं है ना तबड़ा है कि इतना बड़ा स्टेटमेंट लिख दें।
चैनल है तो उस एरिया को मैं डिस्क्राइब नहीं कर सकता, मैं बता नहीं सकता आप कहां जले हैं। उस स्थान विशेष में आप बरनौल लगाइए, ठीक है ना बिलावल जी, आप उस स्थान विशेष में बरनौल लगाइए, आपको इमीडिएट राहत मिलेगी, क्योंकि जी ट्वेंटी तो होके रहेगा बेटा।
नेक्स्ट टाइम लूब यूज कीजिएगा बिलावल जी। बिलावल जी बरनौल तो बाद में, नेक्स्ट टाइम आप लूब यूज कीजिएगा। आपने बगैर लूब के कर लिया है, अब तकलीफ तो होगी ना, इसी वजह से कहा जाता है कि जब आप ऐसे काम करें तो लूब इस्तेमाल कर लिया करें। इनके पास बरनौल, मेरे पास लूब है, अगर आपको चाहिए तो मैं आपको जरूर भिजवा सकती हूँ।
स्पेशली लाया था मैं कल ये बरनौल, मैंने बोला कि बिलावल को बोलूंगा बेटा तू बरनौल लगाइयो, ठीक है। तो ये हो गया। Today I ask the world if a country can be allowed to क्या solemn commitments to the United Nations break its own promises and blatantly violate international law just because they want to. ये बिलावल ने पूछा है, क्या अपनी मर्जी से कोई भी देश यानी कि भारत, तो मैं पाकिस्तानियों को एक बात बोलना चाहता हूं यार, देखो तुम कह रहे हो ना भारत इंटरनेशनल कानून तोड़ रहा है, हाँ तोड़ रहा है, तो तो क्या करोगे तुम? क्या करोगे तुम फकीरों? ये तो बताओ तुम क्या करोगे, और तुम्हारा बाप चाइना क्या करेगा ये तो बताओ। तोड़ेंगे कानून, तोड़ दिया, और बताओ। मैं ये जबान क्यों बोल रहा हूं? क्योंकि तुम्हें यही जबान समझ में आती है। डिक्टेटरों के पैर के नीचे पली बड़ी कौम, फौजी बूट के नीचे पली बड़ी कौम, तुम्हें यही जबान समझ में आती है। तो मेजर यही जबान बोलेगा, ठीक है, जो फौज बोलती है।
इसको क्या हो गया है?
कर दिया तो
सो
छाती पीट लो, बिलावल से बोलो छाती पीट ले अपनी जाके, कपड़े उतार के नाचे न्यूयॉर्क में यूनाइटेड नेशंस की बिल्डिंग के आगे, डांस करे वो ब्रेक डांस, कर दिया हमने।
कि घुंघरू टूट गए।
तो भाई आप ये कह रहे हैं कि भारत कैसे कर सकता है, भारत ने कर दिया और दुनिया ने मान लिया, तो अपनी औकात में रहो बेटा, अपनी औकात में, अपना कुर्ते अपने पिजामे में रहो, बाहर उछलने की कोशिश मत करो और बाप से बहस करने की कोशिश मत करो अपनी, ठीक है दोस्तों। एक और चीज है, पाकिस्तान को फिर मिर्ची लगी और फिर बरनौल की जरूरत पड़ी। 1971 genocide by Pakistani we will get global recognition, ex Dutch minister Bommel. ये मिनिस्टर मेंबर ऑफ पार्लियामेंट थे, मिनिस्टर थे बोमेल साहब, इनका नाम है हैरी वैन बोमेल, और इन्होंने बोला है कि इस चीज को हम ग्लोबल रिकॉग्निशन दिलवाएंगे। ये एक ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट भी हैं और इनका यह मानना है, हमारा भी मानना है, दुनिया का मानना है कि पाकिस्तान आर्मी ने जो ऑपरेशन सर्च लाइट करा था जिसमें 3 मिलियन बंगालीज यानी कि 30 लाख बंगालियों को मारा था और 1 मिलियन यानी कि 10 लाख बंगाली औरतों का रेप करा था, that was a genocide, that was a war crime and Pakistan must be tried
ये बात तो किसी पाकिस्तानी को बताई नहीं जाती है ना कि आप लोगों ने बांग्लादेशियों के साथ क्या किया था और उनकी औरतों को, अपनी ही मुसलमान औरतों को रेप किया था आप लोगों ने। आप लोग तो अपनों को नहीं छोड़ते, दूसरों को तो छोड़ो ना, दूसरे किसी गिनती में नहीं आते। आप लोग अपनों को नहीं छोड़ते हो, अपने आप को मार रहे होते हो। खुद मुसलमानों में पता नहीं कितने फिरके हैं। ये चीज नहीं दिखाई जाती है, ये ना सिखाई जाएगी पाकिस्तान में, क्योंकि खुद देख लो ना, पहले अपने गिरेबान को यूं करना चाहिए, फिर यूं देखना चाहिए नीचे। मेरा बड़ा अच्छा है, मगर यूं देखकर, अंदर देखकर बात करनी चाहिए ना कि आपने खुद क्या किया है। बस आप सारा दिन बैठ के इसने ये कर दिया, उसने वो कर दिया, हमें ये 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 ये, always pointing at other people. अपनी कोई चीज कभी आज तक मानी है इन लोगों ने? ना भैया ना, ना, सारा वक्त दूसरों के काम में टांग अड़ाना है। जब ही तो तुम लोग इतने पीछे हो, आज तक इसी वजह से आगे नहीं बढ़ सके।
as a criminal enterprise. Pakistani state के ऊपर केस चलना चाहिए। ये बंदा करेगा, मैं सपोर्ट करता हूं और I will communicate, I try to reach out to this gentleman.
Hmm.
अगर इसको फाइनेंशियल हेल्प चाहिए तो मैं इसकी फाइनेंशियल हेल्प करूंगा, अगर ये चाहता है मैं वहां पे आऊं तो मैं अपने खर्चे से वहां पे जाऊंगा और वहां पे जाके देखूंगा ये क्या हो रहा है, किस तरीके से हो रहा है और कैसे हम इनकी हेल्प कर सकते हैं, क्योंकि ये बहुत जरूरी है, बहुत जरूरी है।
That's good.
Pakistan has not been held accountable for millions of deaths. इनकी फौज जो है, राइट, कसाई हैं वो लोग, फौजी तो है ही नहीं, कसाई हैं। उन लोगों ने जो बंगालियों के साथ करा, they must be held to account.
Pakistan ही नहीं, Islam has never been held to account. जब से इस्लाम आया है कितने कत्लो गारत की इन्होंने, कितने लोगों को मारा है इन्होंने, कितने लोगों को कन्वर्ट करवा कर उनकी फैमिलीज तोड़ी हैं, कितने लोगों को कन्वर्जन के नाम पे मार दिया, जिजिया के नाम पे मार दिया, ब्लास्फेमी के नाम पे मार दिया। अरे भाई जब से इस्लाम आया है कितने लोग मर गए हैं, कितने लोगों के मुल्क छीन लिए इन लोगों ने। ईरान का हाल देखिए क्या कर दिया, अफगानिस्तान का क्या हाल कर दिया, आप देखो ना दूसरे मुल्कों का, और अब इंडिया का भी वही हाल करने की कोशिश कर रहे हैं। कभी अपोलोजाइज किया है इन्होंने? हाँ, आप लोगों के भी वहां पर आके भी तो मंदिर वगैरह सारे तोड़े, जहां जहां गए वहां सबके सबके टेम्पल, सबकी जो इबादत गाहें थी वो तोड़ दी और वहां मस्जिदें खड़ी कर दी। कभी माफी मांगी इन लोगों ने? आज तक माफी मांगी है? लो, कभी माफी नहीं मांगी तो वो क्या माफी मांग लेंगे उस पर? नेवर, नेवर।
मैं करवाऊंगा तुम्हारा जी ट्वेंटी बेटा, अभी पाकिस्तानियों तुम रुक जाओ, मेजर करवाएगा तुम्हारा जी एट।
जी ट्वेंटी, जी से क्या क्या शब्द आपको याद आ रहा है? जी एंड then and, उसके आगे आप लगा देना आंड। इनका मतलब है ट्वेंटी डंडे जो है आपकी आंड में जाएंगे। तो आप खुद ही उसको टुगेदर पुट कर लीजिए, ओके, साउंड टुगेदर कर लीजिएगा।
अच्छा, नेशनल असेंबली जो पाकिस्तान की पार्लियामेंट है उसने बोल दिया है कि 9 मई को जो राइटर्स थे उनका मिलिट्री लॉज के अंडर उनका ट्रायल चलेगा। नेशनल असेंबली तो वहां की रबर स्टैंप है, नेशनल असेंबली वहां की रबर स्टैंप है। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने बोला मार ठप्पा बेटा, और ठप सर लग गया ठप्पा। ये होता है वहां पे। तो इसमें ख्वाजा आसिफ ने बोला है कि जो राइटर्स हैं जिन्होंने दंगे करे थे उनको पाकिस्तान आर्मी एक्ट के तहत ट्राई करा जाएगा और ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट के तहत ट्राई करा जाएगा। दोस्तों, it said that the lower house of parliament vehemently condemned the shocking, brazen, heart-wrenching and shameless incidents. एक तो पाकिस्तानी इतना यार इतनी लंबी चौड़ी फेंकते हैं ना, ये इतनी लंबी चौड़ी फेंकते हैं, इनका बड़ा दिल टूट गया पाकिस्तान मुस्लिम लीग का, क्योंकि लोग कोर कमांडर के घर, जो कि नहीं जाना चाहिए था बट ठीक है चले गए वहां पे लोग, या फिर जो भी फौजी इंस्टॉलेशन जीएचक्यू में करा।
मैं तो कहती हूँ बहुत अच्छा किया। हम्म।
ये लोग जो अभी कहते हैं ना ब्रेजन, रूथलेस, पता नहीं कहां कहां से चोरी करके अंग्रेजी के वर्ड ये लोग सीख के आए हैं। खुद तो बोल, ख्वाजा आसिफ इतना बोल ही नहीं सकता यार। आप ख्वाजा आसिफ की स्पीच निकाल के देखो, वो उर्दू ठीक से नहीं बोल पाता,
क्या कहा था? मैंने कहा था ना, मैंने कहा था ना, मैंने कहा था ना आपसे, मैंने कहा था ना, इनको नहीं आती है इतनी इंग्लिश। वो बिल्लो रानी ने भी खुद नहीं लिखा अपना डायलॉग, ये इनकी भी स्पीच किसी ने लिखी होगी, इतनी अंग्रेजी नहीं आती इनको। हम्म,
वो पंजाबी ठीक से नहीं बोल पाता। ये ब्रेजन रूथलेस तो ख्वाजा आसिफ के सात पुश्तों ने नहीं बोला होगा मिला के। Seven generation of Khwaja Asif would not know this much English. मैं आपको बता रहा हूं।
सही बात।
एनीवे, कहने की बात यह है दोस्तों कि ये जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है ना, नवाज शरीफ की पार्टी, आप जरा इंटरनेट पे जाओ, कई साल पहले की बात है, बीस साल पहले की, इससे भी पहले है, ये भाई लोग गए पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट। मैं आपको, मैं झूठ नहीं बोल रहा, आप जाके चेक करो। नून लीग के वर्कर गए सुप्रीम कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट के जजेस की पिटाई करी है इन लोगों ने। इन लोगों ने जजेस की पिटाई करी है, थप्पड़, जूते, लात, लाठियां सुप्रीम कोर्ट के जजेस पे बरसाई हैं पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट पे, उनकी पैंटें उतारी हैं।
I believe it. मैं बिलीव करती हूँ।
मैं मुहावरतन नहीं बोल रहा कि जिसको कहते हैं कि उसकी पैंट मतलब कि उसकी बेइज्जती कर दी तो क्या, उनकी फिजिकली पैंट उतारी हैं।
मुझे यकीन है। हाँ।
जजेस भागे अपनी गाड़ियों के अंदर बैठ के शीशा ऊपर कर
अरे पैंटें तो इस वजह से उतारते हैं ना गौरव जी, क्योंकि इन सब लोगों को पिछवाड़ा पसंद है। ज़्यादातर आपने नहीं देखा मदरसों में क्या हो रहा होता है? हम्म, सबसे ज़्यादा गेइज़्म जो है ना पाकिस्तान में ही चलता है। इसी वजह से ये बात वो बात पैंट उतार दो, ये बात वो बात, हमें पैंट उतार के दिखाओ तुम्हारे पास क्या है, प्लीज़ पैंट उतार दीजिए। फ़ौरन कपड़े इसी वजह से उतरवा लेते हैं वो। आप समझा करें ना, अंदर की बात है। जी ट्वेंटी।
करके अंदर दुबक के बैठे, कोई पैदल भाग गया, दौड़ के भाग गया घर, ये कर रखा है। तो आज की तारीख में ये जो पीटीआई को गलत बोल रहे हैं ना, पीटीआई ने गलत करा, इसमें कोई शक नहीं है, पीटीआई ने गलत करा, हंड्रेड परसेंट गलत करा, लेकिन यही चीज ये लोग भी कर चुके हैं। ये पाकिस्तान में हर बंदा करता है, बस पीटीआई ने फौज के खिलाफ कर दिया तो पीटीआई विलन बन गई। इन्होंने सुप्रीम कोर्ट के जजेस के पैंटे फाड़ रखी हैं। जस्ट इमेजिन सुप्रीम कोर्ट का जज कितनी बड़ी चीज होती है, कितनी बड़ी हस्ती होती है दुनिया की किसी भी सिविलाइज्ड कंट्री में यार उसकी कितनी इज्जत होती है। जज साहब आते हैं, पूरा कोर्ट खड़ा हो जाता है। You cannot argue with a जज, I mean legal arguments aside, मतलब आप उनके साथ कोई ऊंची आवाज में बदतमीजी नहीं कर सकते। वो कोर्ट की तौहीन है, जज की तौहीन नहीं है, वो कोर्ट की तौहीन है। You can be thrown into prison and rightly so. लेकिन पाकिस्तान में तो यार जजेस को थप्पड़ थप्पड़ मारा, उनकी पैंटें फाड़ दी, कुर्ते उनके सब कुछ फाड़ फूड़ के उनको नंगा करके भगा रहे हैं। ये पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट में हाल करा है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने। अब जाके ये लोग कह रहे हैं यार तुम कोर कमांडर के घर से तुमने मोर चोरी कर लिया, तुमने कोरमा चोरी कर लिया, हाउस द कोरमा। ये चल रहा है इनका भाई। वहां पे पीटीआई कह रही है कि पीटीआई ने एक सुप्रीम कोर्ट से अपने गुहार लगा दी कि भाई ट्रायल इन मिलिट्री कोर्ट्स नहीं होने चाहिए और डिप्लॉयमेंट ऑफ आर्म्ड फोर्सेस नहीं होने चाहिए और हमें विक्टिमाइज करने की कोशिश करी गई है। तो PTI additional secretary general Umar Ayub Khan, बस threat to the system of parliamentary democracy, ये कह रहा है पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी वैसे भी इमरान खान को पसंद नहीं तो खुद प्रेसिडेंट बनना चाहता है पाकिस्तान का और कहता है प्रेसिडेंशियल सिस्टम लगाओ, तो वो कहां से बेचारा ये पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी के चक्कर में पड़ गया इमरान खान।
बड़ी बड़ी बातें।
फिर बोला कि आप एग्जामिन करें अगर रिक्विजिशन ऑफ द आर्म्ड
मुझे तो सर में दर्द हो जाता है इनका सुन-सुन के इस वजह से क्योंकि पाकिस्तान में कौन-सा सिस्टम चल रहा है भैया, कौन-सी डेमोक्रेसी, कौन-सा क्या, कौन-सा शरिया, केडा लॉ, ना आपके जजेस की चलती, ना किसी की चलती। I don't even know आप लोगों ने ये इदारे बनाए हुए क्यों हैं? मेरे तो समझ में ही नहीं आता कि why you have all this shit. इतने बड़े-बड़े वर्ड्स यूज़ कर रहे हैं बस बैठ के वहाँ पर।
Forces is mala fide and in excess of jurisdiction, as the federal government had claimed that they could not be deployed due to security situation during elections. भाई ऐसा है कि ये कह रहे हैं कि इलेक्शन के लिए पाकिस्तानी फौज ने बोल दिया कि साहब हम इलेक्शन के लिए हमारे पास इंटरनल सिक्योरिटी के बहुत काम है। तो इनका कहना है कि साहब आप क्यों उनको अब डिप्लॉय कर रहे हो? तो इसका तो सिंपल सा लॉजिक है, कोई भी ये देगा कि यार इलेक्शंस जनरली हमारा काम नहीं होता, फौज करा वो तो कोई भी करवा लेगा। आपके रेंजर्स हैं, आपकी पुलिस है, लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज हैं, वो करवाएंगे आपके इलेक्शंस। पाकिस्तानी फौज अगर उसमें नहीं पड़ना चाहती, लेकिन पाकिस्तानी फौज अपने आप को तो प्रोटेक्ट करेगी ना, जब खुद पाकिस्तानी खुद की फौज पे हमला कर दें। नहीं समझ रहे आप? पाकिस्तानी फौज पे जब खुद उसी के सिटीजन्स हमला कर दें, फिर आप ये कह सकते हैं कि रा की साजिश है, रा जो है वो साजिश करता है। आप ये कह सकते हैं कि इंडिया वाले जो हिंदू हैं ये गंदे लोग हैं, ये साजिश करते हैं, आप ये कर सकते हैं और आप ये कह भी सकते हैं, आप कुछ भी कह सकते हैं बॉस।
हाँ। ये क्या कहते हैं?
लेकिन fact of the matter is जो ठोका है वो पाकिस्तानियों ने ठोका है, वो पाकिस्तानियों ने ठोका है। अब आप कह रहे हैं कि उनके खिलाफ, क्योंकि तुम उनके खिलाफ फौज इसलिए उतर रहे हो क्योंकि तुम फौजियों को ठोक रहे हो।
अरे हम लोगों की बिहाइंड में ठोका है।
तुमने कोर कमांडर का घर फूंक दिया, तुम जीएचक्यू पे चढ़ दौड़े, तुमने सरगोधा का एयरबेस जला दिया, तुमने पता नहीं क्वेटा के एयरबेस पे अटैक कर दिया, ये कर दिया, वो कर दिया।
खूबसूरत, खूबसूरत क्या बकवास कर रही है अपने आप को।
अब फौज अपने आप को प्रोटेक्ट तो करेगी, तो फौज अपने आप को प्रोटेक्ट कर रही है जैसा पाकिस्तानी फौज को आता है। देखो सबसे बढ़िया फौज का पता है क्या प्रोटेक्शन होता है? मैं इंडियन आर्मी को भी ले लो, मैं इंडियन आर्मी का हूं तो let me talk. सबसे बढ़िया जो इंडियन आर्मी का प्रोटेक्शन पता है क्या है? It is not कि आर्म्ड लोग खड़े हुए हैं वहां पे, संतरी खड़ा है ए के फोर्टी सेवन लेके, वो हमारा प्रोटेक्शन है ही नहीं। हमारा प्रोटेक्शन सिर्फ ये है कि भारतवासी हमारी इज्जत करता है और हम भारत मां के सपूत भारत मां की सेवा करते हैं।
हुँ।
यह हमारा रिश्ता है।
हुँ।
भारतीय सेना भारत की सेवक है। पाकिस्तानी फौज को जूते इतने बढ़ रहे हैं क्योंकि वो मालिक बनने की कोशिश कर रहा है। ठीक है, हम तो सेवक हैं।
कर रहे हैं हैं मालिक।
We serve, we serve the constitution of India, we serve this country.
low. हुँ।
हम लोग जो देश है, देशवासियों की सेवा में भारतीय सेना है। अगर हमारी सेना से कोई गलती हुई है तो जरूर आप बताएं,
हुँ।
और जो सजा होगी आर्मी एक्ट के तहत या सिविल कोर्ट के तहत वो सेना फेस करेगी। लेकिन ये नहीं हो सकता बॉस कि आपने लोगों को उठा दिया और बलूचिस्तान में लोगों को हेलीकॉप्टर से फेंक दिया। और ये, ये इन्होंने क्या करा है मैं आपको बताता हूं। इन्होंने अति कर दी। और ये पाकिस्तान में हो क्यों रहा है मैं आपको बता रहा हूँ। ये इमरान खान का चक्कर जो चल रहा है ना, मैं आपको शॉर्ट में समझा दूं।
ये पहली बार नहीं हो रहा पाकिस्तान में, प्लीज, ये पहली बार नहीं हो रहा है जहां पे लोगों के ऊपर टीयर गैस और लाठी और गोलियां चलाई गई हैं।
हुँ। ओह! हाँ, हाँ, ये काम पहली दफ़ा
पहली बार पंजाब में हो रहा है, इसलिए दिक्कत हो रही है क्योंकि गोली खाने वाला इस बार पाकिस्तान में पंजाबी है।
ये
चार बलोच बराबर एक पंजाबी, चार सिंधी बराबर एक पंजाबी, चार पश्तून बराबर एक पंजाबी। ये सच है पाकिस्तान का। क्यों इतना हल्ला हो रहा है?
This is true.
बलोचों के ऊपर तो आपने हेलीकॉप्टर गनशिप चला दिए थे, आपने नॉर्थ और साउथ वजीरिस्तान में एफ सिक्सटीन से आपने स्ट्राइक कर दी थी।
हुँ।
दस साल आपके मुल्क में आपकी मदद से अमेरिका ड्रोन स्ट्राइक करता रहा।
एग्ज़ैक्टली।
किसी ने कुछ बोला? कोई बहस हुई टीवी स्टूडियो में? कोई हल्ला हुआ?
पैसे आ रहे।
कोई निकला बाहर सड़क पे? ना। पाकिस्तान में इतना हो गया दोस्तों, इतना हो गया, कराची में ऑपरेशन हुआ, हजारों लोग मारे गए, हजारों, ठीक है ना। आपने कभी देखा इस तरह का सुप्रीम कोर्ट में, ये सुप्रीम कोर्ट में कुछ नहीं, चुपचाप हजारों लोग मर गए, कोई बात नहीं। लेकिन, लेकिन आप एक बात नोट करना, पंजाब में खून बहा तो फिर पाकिस्तान माफ नहीं करेगा, पाकिस्तान विल नॉट फॉरगिव। और ये खून पंजाब में बहा है, पंजाब में गोली चली है, इसलिए सबको मौत आ रही है। बलोच मरता है मरे, पश्तून मरता है मरे, सिंधी मरता है मरे, ठीक है, मुहाजिर जो उर्दू स्पीकिंग है वो मरता है मरे, इनको कोई फर्क नहीं पड़ता।
हुँ।
इनको जब फर्क पड़ता है जब पंजाबी खून बहता है।
हाँ, अब यहाँ पे फ़ौरन उनको आर्मी कोर्ट में ले जाएँगे, फ़ौरन।
इसीलिए प्रॉब्लम हो रही है पाकिस्तान में, बिकॉज पाकिस्तान इज पंजाबिस्तान। ये जो पूरा मामला हो रहा है ना, इमरान खान ये सब, ये पंजाबी सब इन्वॉल्व है।
और सब वहाँ पे करवाया।
और इमरान खान भी, इमरान खान भी ओरिजिनली पश्तून है, लेकिन पैदा लाहौर में हुआ है और हरकतें पूरी लाहौरी हैं उसकी।
हुँ।
वो पंजाब की पैदाइश है उसकी, मियां वाली का रहने वाला है वो, उसकी पूरी हरकतें वही हैं।
लॉरी लॉरी।
His ancestors may have been Pathans, but he has none of the characteristics of Pathan except कि वो आदमी डरा नहीं जब उसको रेंजर्स उठाने आए थे। ये मैं मानता हूं, वो आदमी डरा नहीं जब उसको रेंजर्स उठाने आए थे। तो उसके अलावा यू टर्न लेना, झूठ बोलना, इंफॉर्मेशन गलत देना, प्रोपेगेंडा करना, कॉन्स्पिरेसी करना, ये सब टिपिकल लाहौरियों की हरकतें हैं।
<coughs> मुनाफ़िक़त करना, हिपोक्रेसी करना, डबल स्टैंडर्ड रखना।
और इमरान खान ने बहुत अच्छी तरीके से लाहौरियों से पिकअप करी है, इसलिए मैं बोलता हूं इमरान खान लाहौरी है, ही इज नो लॉन्गर पठान। ये जो बात है ना, मैं जो आपको बता रहा हूं, ये पंजाबी होने वाली पाकिस्तान में, that is the reason why इतना ज्यादा
पठानों का तो नाक पठानों की कटा दी, हालाँकि पठान लोग जो होते हैं वो बड़ी इज़्ज़त वाले होते हैं, बड़ी उनको अपनी इज़्ज़त का वो होता है। अगर ऐसे काटी है आपने पठानों की नाक के बस नाक तो क्या आपने तो नीचे वाला जो सर्कमसाइज़ था, जिसके ऑलरेडी खतने हुए हुए थे, वो भी कटवा दिया। आपने तो वो भी नहीं छोड़ा बेचारे प पश्तूनों का। सीरियसली नाक तो दूर की बात है। आपने तो वो पार्ट करवा दिया और ऐसा पार्ट कटवा दिया है जो कि बेचारे अब क्या करेंगे?
इसको वो मिल गया, अरे यार ऐसा है यार, वही वैसा है, कैसे खून बह गया, सुप्रीम कोर्ट में जाओ, आर्मी ये फलाना ढिमका, कोर्ट्स में ट्राई करेंगे, ये करेंगे। क्यों?
हुँ, हुँ।
लाहौर कोर कमांडर, लाहौर पाकिस्तान का दिल है जी लाहौर, जिन्ने लाहौर नहीं वेख्या वो जमिया ही नहीं। ये है चक्कर उसका। ये मूवी द केरला स्टोरी वहां पे चल रही थी सिने वर्ल्ड में,
अच्छा, हम कराची वाले बोलते हैं कि जितना बड़ा लाहौर है उतना बड़ा तो कराची में जौहर है। और क्या, और जौहर भी इतना सा एरिया है कराची का। ये जो बड़े बोलते हैं ना लाहौर लाहौर है, लाहौर नहीं देखा तो ये नहीं हुआ तो वो नहीं हुआ, कराची भी जाके देखो जरा। You know, I just think every city, हर मुल्क जो है, हर जो सिटी है मुल्क की, पाकिस्तान में आप उठा लें, कराची हो जाए, पंजाब हो जाए, लाहौर है, फिर आपके पास इस्लामाबाद है, फिर रावलपिंडी है, you know, सारी डिफरेंट डिफरेंट जगहें जो है, हर जगह कुछ ना कुछ अच्छा आपको दिखेगा, खूबसूरती दिखेगी। Every place has a beautiful thing to itself. लोगों का नहीं मैं बोल सकती हूँ, मगर जगहें बड़ी अच्छी अच्छी हैं, खाने पीने की चीजें वहां पर हैं, you know. तो मैं जगहों को बुरा नहीं कहती हूँ, जो लोग वहां बसते हैं उनको बुरा बोलती हूँ, क्योंकि वही एक एटमॉस्फेयर वहां पे क्रिएट कर रहे होते हैं। सो, जैसा कि आपने देखा है पंजाब में बड़ी तरक्की हुई है, पंजाब में उन लोगों ने बसेस भी जगह लगाई हैं, वहां पे इंफ्रास्ट्रक्चर भी बढ़ा है। कराची पे कोई काम नहीं किया इन्होंने। आप इस्लामाबाद चले जाएं, वो बड़ा हाई फाई आपको लगेगा, वहां क्या काम नहीं हो रहा होता है। कराची में कोई ऐसा कुछ नहीं हुआ हुआ, नॉर्थ में चले जाए वहां कुछ नहीं हुआ हुआ, डेवलप ही नहीं किया बिल्कुल कुछ भी। सो इट्स वेरी सेलेक्टिव कि किस चीज पे किस शहर में हमको काम करना है, किस शहर के लिए हमने ज्यादा वो you know infrastructure करना है और किन जगहों को हम लोगों ने बिल्कुल ही छोड़ देना है। Karachi used to be known as the city of lights, कि वहां 24 घंटे कुछ ना कुछ खुला होता है, लाइटें ही लाइटें होती थी। अब आप जरा नीचे देखो तो इट्स गुप्त डार्क, वो रही नहीं, वो it never like became the same that it was before.
Birmingham में फ्राइडे इवनिंग को, और वहां पे एक मुस्लिम ग्रुप है फाइव पिलर्स, जो वहां पे आ गए और वहां पे इन्होंने बहुत हल्ला करा, तोड़फोड़ करी और बोला एक कोई अफसर है, अफसर जो भी इसका नाम है बेवकूफ का, तो ये ये फिल्म झूठी है, इस फिल्म को हमें डिवाइड करने की कोशिश करी गई है, हम कई साल साथ रहे हैं, नरेंद्र मोदी ने ये फिल्म इंडोर्स करी है, वो एक एक्सट्रीमिस्ट है, हम इसको अलाउ नहीं करेंगे।
Shakeel Afsar,
ये सब इनके डायलॉग बाजी है। ये जो लोग हैं, अफसर जो भी है इसका नाम अफसार, ठीक है, इन ऑल प्रोबेबिलिटी पाकिस्तानी, क्योंकि
ये नया ये नया चला है भैया, ये तो गुंडागर्दी है कि आप किसी और सेक्युलर मुल्क में बैठे हो, ब्रिटेन इंग्लैंड में बैठ के, इंग्लैंड में बैठ के आप कह रहे हो कि आप ही नहीं चला सकते। अभी वो जो एक शियाओं की मूवी आई थी लेडी ऑफ हेवन, वहां भी पहुंच गए थे सारे गुंडे, उसके गर्दन पे पहुंच गए थे मैनेजर के, उसकी शक्ल देखने वाली थी बेचारे की। वो तो लग रहा था मैं अभी यहाँ पे मुझे ये लिंच करके मार देंगे सारे के सारे, क्योंकि सबको ही पता है जिहादी माइंडसेट है भाई। उसने कहा नहीं नहीं हम नहीं स्क्रीनिंग करेंगे, हम नहीं चलाएंगे, हम नहीं चलाएंगे। फौरन वहां पे टट्टी कर दी उसने भी।
सो, ये दोबारा यहाँ पहुँच गई, ये तो गुंडा राज चल रहा है ना आपका। आपने गुंडा राज इंडिया में भी करा है, हर जगह जाके आप गुंडे बन के आप पहुँच जाते हो, नहीं ये खराब है, ये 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 this is not how it works, this is not how it works in secular countries. और ये सेक्युलर कंट्रीज की गलती है कि इनको करने दिए जा रहे हैं, इनको करना ही दिए जा रहे हैं। लाइक मुसलमान आके कुछ भी कर ले। अब यही चीज अगर किसी क्रिश्चियन ने की होती ना, कोई क्रिश्चियन मूवी चल रही होती वहाँ पर, उसको उठा के अरेस्ट करके ले जाते। यहाँ पर कितने प्रीस्ट हैं, उनको उठा उठा कर अरेस्ट अरेस्ट करके ले जाते हैं, क्योंकि वो बाइबल दे रहे होते हैं या प्रीचिंग कर रहे होते हैं। जरा उठा के लेके जाओ ना किसी मौलाना को जो कुरान पास कर रहा हो या कुरान की दावा कर रहा हो, नहीं कभी नहीं उठाएँगे, कभी नहीं उठाएँगे।
पाकिस्तानी ऐसी। यार एक बात बताओ, तुम लोग जाते क्यों हो यूके यूएस यार, जब तुम्हें वहाँ पे भी यही गंद, रेडिकल इस्लाम वाला गंद फैलाना है वहाँ पे, अपने मुल्क में क्यों
गौरव आर्या जी, हम यूके इस वजह से जाते हैं क्योंकि यूके में जो है ना हमको मिलता है फ्री का पैसा। हम वैसे भी चार चार बच्चे पैदा करते हैं। अब canada में एक बच्चे का अगर आपके पास जॉब नहीं है तो पाँच सौ डॉलर मिलता है। अब चार बच्चे का कितने मिलेगा? दो हजार डॉलर, राइट। उसके बाद हमें, हम वेलफेयर पे बैठ जाते हैं, उसमें हजार डॉलर आ जाता है। फिर हमको यहाँ पे सब्सिडाइज हाउसिंग भी मिलती है ना फ्री में, तीन सौ डॉलर खर्चा पर मंथ किराए में। है भाई, रंगीन ही रंगीन लाइफ पाकिस्तान में। हमको खाने के लाले आटा वहाँ नहीं, बाहर निकलो तो लड़की की इज्जत सेफ नहीं है, इज्जत लड़की की क्या लड़के की भी सेफ नहीं है। घर से बाहर लोग निकलते हैं, लड़के निकलते थे तो माओ को ये होता था पता नहीं बच्चा घर वापस आएगा भी कि नहीं आएगा। यहाँ हम आराम से काफिरों के मुल्क में घूम रहे होते हैं, तो क्या हुआ यार, रेसिस्ट लोग हैं। और तीसरी बात ये, अगर हम ऐसे मुल्कों में जाएँगे नहीं तो हमारा इस्लाम कैसे फैलेगा? हाँ, इस्लाम का तो मकसद यही है ना कि ये पूरी दुनिया में टेक ओवर करेगा। और अगर हम सिर्फ अपने मुसलमानों मुल्क में बैठे रहेंगे तो काफिरों को मुसलमान कौन बनाएगा? आप बनाएँगे गौरव जी? हाँ, इसी वजह से तो हम वहाँ जाते हैं ताकि हम यहाँ जो शिट होल छोड़ के गए हैं वहाँ से शिट होल ट्रैवल करके दूसरे मुल्क में जाएँ और अपनी शिट को वहाँ भी फैलाएँ। ये देखो हम आ गए, हमारी बदबुएँ सूंघो। This is this is the answer from me. मैं आपको बस ये बोलना चाह रही थी।
नहीं रहते अपनी झुग्गी झोपड़ियों में? वहाँ पे रहो ना यार। अगर तुम जाते हो तो बेहतरी के लिए जाते हो, but you are just doing the same nonsense again and again. दिन भर टैक्सी चलाते हो, रात को ये सब करते हो यार तुम लोग।
कौन सी?
फिर कहते हो कि यार इंडिया इतने आगे निकल गया है, हम लोग पीछे छूट गए हैं, रादी साजिश है, इंडिया की जो लाबी है, साजिश करना उसकी हाबी है। ये तुम दिन भर ये गाने गाते रहते हो, लाबी और हाबी। इंडिया के पास लिथियम का ट्रेजर है। मतलब लाहौरियों तुम लोग क्यों ऐसी हरकतें करते हो यार? पिक्चर है, तुम्हें नहीं देखनी मत देखो, दैट्स ओके।
<laughs>
बैन क्यों करना है? मतलब झगड़ा अच्छा बैन के लिए भी नहीं मांग, क्योंकि बेसिकली एक्सट्रीमिस्ट माइंडसेट के होते हैं ना ये पाकिस्तानी, they are basically extremist mindset people. You know banning वैनिंग तो लीगल प्रोसेस में तो बिलीव नहीं करते कि पाकिस्तान में there is no rule of law. तो बोला कि चलो तोड़ फाड़ करो, घुस गए उसके अंदर। केरला स्टोरी नहीं चल रही, तुम लोग बेवकूफ हो।
तुम्हें क्या लगता है ओटीटी प्लेटफॉर्म पे नहीं आएगी? तुम्हें लगता है लोग इसको देखेंगे नहीं? भारत में ये पिक्चर तकरीबन 200 करोड़ बना चुकी है।
हम्म।
तुम्हें क्या लगता है कि दूसरी साइड है अब
इंटरनेट पे ये मूवी ऑलरेडी टेलीग्राम पे, व्हाट्सएप के थ्रू हर जगह सर्कुलेट कर रही है, पायरेटेड इसकी कॉपी भी सर्कुलेट कर रही है। ओ भाई आप नहीं रोक सकते हो, आप नहीं रोक सकते हो। ये आपकी जो गुंडागर्दी है ना, देखिए सबसे पहले तो आपको ये समझना पड़ेगा कि ये जो रिलीजन है ये रिलीजन नहीं है, ये है एक माफिया। आपने माफिया ज्वाइन किया है कभी? आप माफिया को ज्वाइन कर सकते हो मगर आप उसको छोड़ नहीं सकते। छोड़ोगे तो आपका सर कलम हो जाएगा। सही इस्लाम ज्वाइन कर सकते हैं, छोड़ेंगे अपोस्टेट बनेंगे मेरी तरह तो आपका सर कलम हो जाएगा, ठीक है ना। इसी तरह से आप इस्लाम के अंदर रहकर उसकी सच्चाई जान लेते हो और फिर आप जब वो सच्चाई बताना शुरू करते हो लोगों को, फिर आपको मार दिया जाता है। इसी तरह से माफिया आप छोड़ के नहीं जा सकते क्योंकि माफिया के सारे सीक्रेट आपके पास होते हैं, वो आपको मरवा देते हैं। वही चीज जब आपकी कोई नहीं सुन रहा होता है माफिया में तो क्या होता है, गुंडे भेजे जाते हैं और उनसे जबरदस्ती वो काम करवाया जाता है। सेम थिंग इन इस्लाम, जब आपके अगेंस्ट कुछ हो रहा होता है तो आप वहां पे गुंडे भेजते हो और जबरदस्ती करवाते हो। लॉ वॉ किसने पूछा कि लॉ, कौन सा लॉयर, कौन सा पुलिस, कौन सी इन्फोर्समेंट? देखिए ना, मैंने आपको बताया ना, so it is a cult slash mafia, it's not a religion at all. तो उसको उसी तरह से ट्रीट करना चाहिए और उसके फॉलोअर्स को भी उसी तरह से ट्रीट करना चाहिए एज ए गुंडा।
जो राइट विंग पार्टीज हैं पूरे यूरोप में, वो इसकी स्क्रीनिंग नहीं करवाएंगी। किस किस को बचा लोगे तुम? अगर तुम कहते हो झूठ है, अगर तुम ये कहते हो कि द केरला स्टोरी झूठ है, तो आप काउंटर करो। सिविलाइज सोसाइटी में तो यही होता है कि जो बंदा कोई अगर आपको एक्यूज करता है आप उसको चुपचाप काउंटर करते हैं। शबाना आजमी की बात को मैं रिस्पेक्ट करता हूं। शबाना आजमी जी इंडिया की बड़ी रिस्पेक्टेड फिल्म एक्ट्रेस है, उन्होंने क्या बोला है? शबाना जी ने यह बोला है कि भाई एक बार सेंसर बोर्ड ऑफ इंडिया ने इसको ओके कर दिया केरला स्टोरी, ये फिल्म अच्छी है बुरी है वो आपका पर्सनल मैटर है, आपको नहीं देखना मत देखो, पर एक बार सेंसर बोर्ड ऑफ इंडिया ने इसको ओके कह दिया, फिर आप कौन होते हो उसको वो करने वाले कि ये पिक्चर चलेगी कि नहीं चलेगी?
हम्म।
Who the hell are you? अच्छा, पाकिस्तान में ऐसे शबाना आजमी जैसे सेन वॉइसेस भी नहीं है वहां पे तो, बिकॉज पूरा लश्कर और जैश टाइप का कैंप बना हुआ ना बहुत बड़ा, तो वही वही लोग पहुंचे होंगे वहां पे और सब लोग पहुंच गए वहां पे, हम इसको नहीं चलने देंगे पिक्चर को, और ये है वो है ऐसा है वैसा है दुनिया भर का, ठीक है।
We are the gundas. We are the gundas all over India.
ये जो मोदी जी को एक्सट्रीमिस्ट कह रहे हैं, ओसामा के पैरों के सामने सजदा करने वाले लोग हैं, ओसामा को अपना खुदा मानते हैं ये लोग। और ये भारत का प्राइम मिनिस्टर जो एक legally elected prime minister of India है, the most popular leader in the world with more than 75% approval rating, जिसको जो बाइडेन कहता है कि मोदी जी मुझे आपकी ऑटोग्राफ चाहिए यार, आप इतने पॉपुलर हो, उसको गाली दे रहे हैं और खुद की हरकतें देखो।
Hmm. Wow.
These are just things Lahori, इसमें आप कुछ नहीं कर सकते दोस्तों। तो दोस्तों अगर आप ये मानते हैं कि इंडिया की लाबी है जो साजिश कर रही है और साजिश करना उसकी हाबी है, तो इस वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा दोस्तों।
हम्म। हम्म। हाय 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 गौरव जी ने <laughs> गौरव जी और रिजवान जी दोनों ना बाल्टी लेकर बैठे होते हैं वहां पर और जूता लेके साइड सैंडल होती है ना चप्पल, वो साथ में लेके बैठ रहे होते हैं और उसमें डबोते हैं और यूं करके थड़ाप एक यहाँ से आती है, फिर एक उठाते हैं, फिर उल्टी चप्पल पड़ती है थड़ाप <laughs> और मेरे दिल पे लगती है। ओह my God, क्या क्या बोले इस चीज के ऊपर? मैं तो इन चीज पे बोल ही चुकी हूँ कि पाकिस्तानियों का I am sorry to से दिमाग ही खराब है। आपको देखना पड़ेगा कि आप किस माइंडसेट के साथ खेल रहे हो। The mindset comes basically from religion. आप इनके रिलीजन इनके अंदर से नहीं निकाल सकते। इंडिया का फायदा ये है कि आपकी एक तो रिलीजन है और आपकी रिलीजन ऐसी है जो एक आपके ऊपर सीलिंग नहीं लगा देती है, क्योंकि अगर वो सीलिंग आप लोगों के ऊपर भी लगी होती ना तो आपकी ग्रोथ इतनी नहीं होती। पाकिस्तान की ग्रोथ नहीं होगी क्योंकि उनके पास ये जो रिलीजन इस्लाम की सीलिंग लग गई है ना यूं करके, इससे ऊपर वो कभी ग्रो कर ही नहीं सकते और इससे ऊपर निकलने नहीं सकते। इसी वजह से वो मुनाफिकत करते हैं क्योंकि इन्होंने वो काम तो करने ही होते हैं, वो काम आप छुप छुप के करते हैं ये, right? So that is the why you see so much hypocrisy in them. करना सब हर कोई चाह रहा होता है, मगर भाई अल्लाह मियाँ का भी तो डर है ना। अल्लाह मियाँ कैसे, it's just so stupid to see this. और ये कह देना कि भाई कश्मीर कश्मीर कश्मीर, कब से रो रहे हो आप लोग कश्मीर को यार, उसको सॉल्व करके आगे बढ़ जाओ। आपके मुल्क में खुद देख लो कि तुम लोगों के मुल्क में कितने सैकड़ों प्रॉब्लम है। लाइट तुम लोगों के पास नहीं, पानी तुम लोगों के पास नहीं, आटा तुम लोगों के पास नहीं, पेट्रोल तुम लोगों के पास नहीं, चटनी तुम लोगों के पास नहीं, और तुम लोग निकले हो कश्मीर को बचाने के लिए, कश्मीर के लिए खड़े हो। अपने आप को तो बचा लो, खुद घर में आग लगी, आप पहुंचे हुए हो पड़ोसी की आग बुझाने के लिए। समझ में ही नहीं आता। और ये दुनिया पागल है, हमें भी यही बताया जाता था पहले, कश्मीर में ये हो रहा है, कश्मीर में वो हो रहा है। I believed it too, I believed it too. जब अब जाके सोशल मीडिया का जमाना आया है और अब इतने सारे कश्मीरियों से मैंने खुद बात की है जो बता रहे हैं कि भाई वहां पे कितनी डेवलपमेंट हो रही है, किस तरीके से वो लोग प्रॉस्पर कर रहे हैं, नई यूनिवर्सिटीज हो रही हैं, लोगों के लिए अपॉर्चुनिटीज क्रिएट किए जा रही हैं, राइट? अभी आपको बताया गया कि वहां पे टूरिज्म बढ़ चुका है। तो I think these are all positive things for any city, any country जो है उसके लिए पॉजिटिव चीजें हैं, उसकी ग्रोथ के लिए पॉजिटिव चीजें हैं। तो how stupid can you be, how stupid can you be? बस वही चीज होती है ना, पिछवाड़े में आग लगी हुई है कि भाई हाय ये सब लोग वहां क्यों चले गए, पाकिस्तान क्यों नहीं आए, हाय पाकिस्तान इनको जो है केपीके में आना चाहिए था। वहां ऐसे ऐसे नहीं आए क्योंकि आप लोग बम से फाड़ देते। ये जितने लोग वहां पहुंचे हैं, बड़ी बड़ी पर्सनैलिटीज, वो कभी पाकिस्तान इनको आप लाखों डॉलर भी दे दोगे ना और इनको गारंटी दे दो कुछ नहीं होगा, वो फिर भी पेशाब करने भी नहीं आएंगे पाकिस्तान के वहां पर, क्योंकि उनको पता है ना भैया ना, अपनी सिक्योरिटी इन पाकिस्तानियों के हाथ में तो हमने नहीं देनी है, क्योंकि हम कोई भरोसा नहीं इनको कब पलट के फट जाएंगे 72 हूर्स के पास जाने के लिए। 72 हूरें चाहिए होती है ना आप लोगों को, तो इस वजह से आप लोगों को वैसे भी कोई मुंह लगाने के लिए नहीं आएगा। मुझे बता दो लास्ट टाइम कौन आया था पाकिस्तान ऐसी विजिट करने के लिए या कुछ करने के लिए? कोई आया है? कोई आया है? कौन आया? बस मिडिल ईस्ट से लोग आ जाते हैं, वो भी आपके मुसलमान भाई आ जाते हैं।
ऐसा कोई बड़ा प्रोमिनेंट फिगर मुझे बताओ, कोई एक्टर हो, कोई एक्ट्रेस हो जो वहां बड़ी उससे आई हो और कुछ परफॉर्मेंस करने आई हो ना। आपके पास कॉन्सर्ट्स होते हैं ना, वहां पे कोई खे, खेल खेलने नहीं आते आपके वहां पर। अभी मैंने शायद सुना है कि I think India team might be going. मत जाओ, मत जाओ। मगर बात वही होती है ना, औकात आप लोगों की चड्डी की नहीं है और बातें आप ताजमहल वाली कर रहे होते हो, बस बातें ही बातें, बातें ही बातें करते कर लो बस। और मीडिया बैठ के वहां पर स्पेशली बोल्ड न्यूज वाले जैसे लोग हैं, ना शर्म ना इनके अंदर गैरत, बैठ के वहां पर इतना बड़ा मुंह फाड़ देते हैं, भा, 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 क्योंकि उनको पता है हम भी पागल तो हमें देखने वाले भी पागल, वो हम पे भरोसा कर लेंगे और क्या। अब आपको बिल्कुल ही हमने जैसे बोल रहे हैं ना यूथिया बनाया हुआ है, मैं बोलना नहीं चाह रही हूँ वर्ड। तो एक एक बात जो इन्होंने इसमें बोली है वो सही बोली है, कोई चीज उन्होंने गलत तो नहीं बोली। मैं तो किसी चीज से डिसएग्री नहीं करूंगी, मैं सारी चीजों से अग्री करती हूँ। बस हाँ, मैं एक चीज से डिसएग्री करूंगी गौरव जी कि आप जब सारे पाकिस्तानियों को इस तरह से बोल देते हैं ना, मुझे तकलीफ होती है, क्योंकि मैं भी उन्हीं में से एक पाकिस्तानी जो पाकिस्तान पहुंच गई किसी तरह से, पैदा हो गई वहां पे। हाय, किसने कहा था मेरे नाना नानी को कि इंडिया छोड़ के पाकिस्तान चले जाओ। अब इसमें मेरा कसूर तो नहीं है ना, मगर हम जैसे लोग भी वहां रहते हैं और बहुत सारे मेरे जैसे लोग वहां रहते हैं जो अपनी मुंह नहीं खोल सकते हैं। और आपको पता है क्यों नहीं मुंह खोल सकते हैं, क्योंकि ये मेजोरिटी जो पागल लोग बैठे हैं ना, वो उनको भी मार देंगे। मेरी खुद जान को लाले पड़े रहते हैं हर वक्त, आप तो जानते ही हो <laughs> किस जिहादी माइंडसेट से हम डील करें। बट एनीवेज, जहां पर इन लोगों को कॉल आउट करने की जरूरत है वहां मैं आपके साथ खड़ी हूँ, हमेशा करूंगी। um, पाकिस्तानियों सुधर जाओ प्लीज, सुधर जाओ। अगर तुम लोग जिंदा अपने आप को, अपने बच्चों को अच्छा फ्यूचर देना चाहते हो तो खुदा के लिए, अल्लाह के लिए, जिस पे भी मानते हो भैया, सुधर जाओ, थोड़ा सा सुधर। एनीवेज गाइस, मुझको बताइएगा कि आपको आज का वीडियो कैसा लगा, और अगर कोई और वीडियो ऐसा है जिसपे आप चाहते हैं कि मैं रिएक्शन दूं तो उसको कमेंट सेक्शन में जरूर डालिएगा। और आप भी बताइएगा भाई आप क्या समझते हैं पाकिस्तानी कहाँ जा रहे हैं, क्या होना चाहिए कश्मीर के साथ, ये जो कश्मीर के ऊपर बातें चल रही हैं क्या ये सच हैं गलत हैं, मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। जैसा कि आप लोग जानते हैं हमारे ज्यादातर videos को डीमोनेटाइज कर दिया जाता है क्योंकि सच बोलने की कीमत चुकानी होती है। मगर आप लोग हमको सपोर्ट कर सकते हैं by becoming a member on YouTube, OnlyFans या पेट्रियन। उसके साथ साथ यहाँ नीचे एक सुपर थैंक्स का बटन है, उसको क्लिक करके भी आप हमको डोनेशन कर सकते हैं। और यहाँ नीचे एक सुपर थैंक्स का बटन है, उसके थ्रू आप हमको डोनेशन भेज सकते हैं, या आप Paypal या यूपीआई के थ्रू भी हमको सपोर्ट कर सकते हैं। आपकी सपोर्ट हमारे लिए बहुत मायने रखती है। मगर जाने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब, इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा, और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा वरना मैं आपके पीछे पीछे तक आ जाऊंगी आपके घरों पे, समझ में? एनीवेज गाइस, आज का वीडियो यहीं तक था। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।
इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इस काम को आगे बढ़ाने और अवेयरनेस फैलाने के लिए मुझे आप लोगों की सपोर्ट की ज़रूरत है। आप पेट्रियन, ONLYFANS या सिंपली Paypal के थ्रू सपोर्ट कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। आपकी सपोर्ट मेरे लिए बहुत मायने रखती है।